हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ गीद स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल गार्णिंग विद गीद कुमार में आज को जो हमारा प्लांट वीडियो टॉपिक है वो है कि जेड प्लांट की जो पतियों में ब्राउन स्पॉर्स हो जाते हैं तो वो क्यों हो रहे हैं इसका क्या कारण ह होता है अगर ऐसा हो रहा है तो कैसे ठीक करें तो यही आज का प्लांट वीडियो टॉपिक है अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करें मेरे चानल गार्णिंग विद गीद कुमार को यह जो प्लांट है लक्की जेड इसे घर में रखना बेह है एक बार अगर आप इस पौदी को लगाते हैं तो बहुत लंबे टाइम तक आपके घर में यह बना रहता है अगर इसकी अच्छे से आप देख्बाल करते हैं तो यह जो प्लांट है इसमें एक चीज बहुत जादा देखने को मिलती है प्रॉब्लम जो होता है इस प्लां इसका में जो कारण होता है वह होता है फंगल इंफेक्शन अगर आप अपने प्लांट में बहुत जादा पानी देते हैं तो जिसकी वजह से इसके जो गंबले की मिट्टी है इसमें फंगस डवलप हो जाता है जो की दीरे-दीरे जड़ों को खराब करता है और फिर दीरे- होता है इस प्लांट को अगर आप completely धूप में रखेंगे तो यह बहुत अच्छी तरह से ग्रो होगा इसको indoor ना रखे और इस प्लांट की खास बात यह है कि इस प्लांट को आप किसी भी तरह के planter pot में चोटे से चोटे planter pot में या इस तरह के bottles में जो की waste हो जाता है हम इस प्लांट कर लें उसके बाद आप उसमें लगा सकते हैं और hanging basket की तरह भी आप यूज कर सकते हैं इन bottles को तो यह कहीं पे भी लगा दें तो बहुत सुंदर लगता है इस प्लांट में जो ज्यादा problem देखने के लिए इस तरह के मिलते हैं वह बहुत ज्यादा पानी की जिकल रहएित तो देख के वह जब लगें पानी की जाओरति लिएक हां उसके में तो जो एक्स्ट्रינה hotta है इसकी फट्यां इबल कर लेती हैं मैं आप लोगों को दिखाते हूं यह देखे इस में से पानीनिकल रहा है यह आप लोगों को दिख लगा होगा तो इसमें से पा तब ही इसमें पानी दिया करें, तब आपका प्लांट अच्छी तरह से ग्रू होता रहेगा, धूप में इन प्लांट में जो प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं इस तरह के वो नहीं देखने के लिए मिलेंगे जादा तर क्योंकि धूप में कीडे मकॉडे जो की में कारण ह प्लांट में मिलते हैं, अगर इस प्लांट की पत्तियां बिल्कुल सिकूट रही है, श्रिंक कर रही है, तो श्रिंक करने का कारण होता है, इसमें आप पानी नहीं दे रहे हैं, पानी बहुत दिनों तक नहीं मिलता है इस पादे को तो इसकी पत्तियां वो श्रिंक होने ल तरहरा फाल हैं अपनी चायरा पाम करें इस जिलेता है काया है कीमि इंडोर इंडोर हो डेयो přेंपूर दर ङसी मतने हो डिलिम आपके और जली। हो गया साफ हो गया तो एक से आधा लीटर पानी में आप एक बड़ा चमच पंजी साइड पाउडर को इसा भी एक चमच एड़ कर लें मिला कि अच्छी तरह से डिजॉल्व करके इसकी जड़ों में डाल दें और बाकी बचा जो पानी स्प्रेय बाटल में डाल के इसकी पत् अन्निंग के टाइम पे करें हैं यह उटन जीцाय्यादा इसाध करब करें करें तो इसके ज़्यादा अंधम इसके चाहिते होता जाता आना पहों आए प्लांट बहुत सारी प्लांट्स ट्यार कर सकते हैं यह ए बॉह जादा महांगे भी नहीं मिलते हैं और यह जो P 320顆 इस प्लैंट से तरह तरह के कई तरह के डिजाइन बना सकते हैं, अपने घर में डिजाइन बना कर रख सकते हैं, जैसे किसी आनिमल को बना लिया, आपने किसी तार को लगा के सपोर्ट दे कर कोई बर्ड बना लिया, तो इस तरह से बहुत सारे आप चीजों को तिहार कर सकते ह तो बहुत सुन्दर लगता है थोड़ा सा टाइम लगता है बनने में लेकिन बनने के बाद बहुत सुन्दर लगता है टोपियरी उसको कहते हैं जो तरह तरह की टोपियरी आप बना सकते हैं इससे हैंगिंग बास्किट में लगा कर रखें बहुत सुन्दर लगता है इस प्ल तो नाइन की जो ग्रूथ है अच्छी होगी फांगली उठी निवानल हो थे फैंस ऐसको कम्रीट धूकि नहीं रखे और आपके पास टाइंग होरें बहुत कम टाइम है और आप प्लांट लवर हैं और ये प्लांट घर में रखना चाहते हैं तो इसको लगा कर रखें बहुत अच्छा प्लांट है इजी टू केर इजी टू मेंटेन प्लांट ज्यादा देख भाल नहीं करना पड़ेगा और घर भी बहुत सुन्दर लगता है घर में रखना इसको बहुत शुक भी माना जाता है तो यह है जेड प्लांट और इसकी वराइटीज बहुत सारी होती है यह जो प्लांट है यह क्रैसुला ओवाटा फैमली को विलाउंग करने वाला पौधा होता है इसकी वराइटीज होती है जो बड़ी-बड़ी पत्यों वाली भी होती है वो भी आप प्लांट नसरी से जाकर ले सकते हैं वो भी बहुत खूचूरत होते हैं और इस प्लांट की और यह प्लांट के बारे में गौर चीज़ बता दूं कि यह प्लांट बहुत अच्छे एयर प्यूरिफाइंग प्लांट में होते हैं हवा को शुद अगर वक्त है तो आप आराम से देख भाल भी कर सकते हैं और इसको ब्राइट लाइट में इंडोर तो बिलकुल भी ना रखें जैसे कि मैं ने बताया फ्रेंट्स आउड़ोर ही रखें आउड़ोर रखेंगे तो इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती रहेगी किडे में कॉड प्लांट खराब नहीं होगा आपका यह जो प्लांट में आप लोगों को दिखा रहे हो फ्रेंट्स के तीन चार साल से इसी जो है बॉटल जो है इसी में लगा हुआ है ना इसकी मैंने मिट्टी चेंज की है और नहीं इसमें कोई फर्टिलाइजर मैंने दिया है बहुत रे कि आपका जो प्लांट है वो खराब हो गया है यह गर्मियां आते ही अपनी नई ग्रोथ शुरू कर देगा और फिर आपके जो पौधा आपका जो पौधा है फिर से हराब हराब हो जाएगा तो यह था फ्रेंड्स जेट प्लांट जिसको आप लगा सकते है इसी तू मेंट प्लांट बहुत जादा इफेक्टेड है तो फंगल इंफेक्शन से या मिली बग से तो अगर आपका प्लांट बहुत जादा बुरी तरह से डामज हो गया तो इसकी प्रूनिंग कर दें और पानी से अच्छे से धो दें पूरे प्लांट को जहां जहां पे लगा है और नह है और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल गार्णिंग विद गीत कुमार को मिलूंगे नेक्स वीडियो में तिल दें बाइ फ्रेंस टेक केर